तो दोस्तो आज हम समझने वाले हैं पेरालिंपिक 2020 जो कि टोग्यों में आयजित हुआ है और हमारे देश भारत में रचा है इतिहास पहली बार गुनिस याने 19 मेडल के साथ भारत ने अपना एक इतिहास कायम किया है क्योंकि दोस्तो भारत ने पेरालिंपिक में अपना पहला कदम सन 1972 में रखा था कब रखा था तो सन 1972 में पेरालिंपिक में पहली बार भारत ने अपना कदम रखा था और ओलंपिक गेम जो हर चार वर्ष में होते हैं और ये पिसली बार में बता चुका पिसली बार हमने टोक 2016 तक यानि कि टोटल 11 मेच भारत खेला था ठीक है इसमें से केवल 12 मेडल भारत के पास आए थे ठीक है लेकिन अब की बार इतिहास रचा है टोटल 19 मेडल के साथ भारत आगे ठीक है और अब देखते हैं 2016 में जो भारत की रेंग थी वो कौन सी थी 43 वी रेंग थी और अब की चैनल पर आप बढ़े हैं 24 वी रेंग थीक है तो दोस्तों यहां पर में उन खेलाडियों के नाम में ने में चिन किए हैं जिन्होंने मेडलrah 2013 देशां की बात कर लेते हैं ठीक है तो तो वीडियो के अन तक आप बने रही हैं अगर चेनल पर आप नहीं हैं तो सस्क्रक्रक्णना बिलकुल ना भूलेगा और चेनल पर आप विजिट जरूर कीज़ेगा चाना ने कुल मेडल कितने जीते चाना ने कुल ब्रॉज मेड़ कितिए जीते तो हमें हर पहलू से ध्यान में रखके हमें। करना है पढ़ना है समझना ठीक है अब ब्रिटेन की बात करते हैं तो 41 मेडल कौन से मेडल गोल्ड मेडल 38 सिल्वर और 45 ब्रॉंज और 124 इसके साथ टोटल इसके पास है यूएस यूनाइटेट इस्टेट अमेरिका 37 गोल्ड मेडल 36 सिल्वर मेडल और 31 ब्रॉंज मेडल के साथ 104 टोटल मेडल और बात करते हैं अपने देश की तो अपना देश अपकी बार रहा है 24 याना 24 इस्थान पे अपनी रही है 24 रही है आप याद रखिएगा जरूर यहां से कोशन बन सकता है और हमने पहली बार 5 मेड मेडल भारत जीद चुका है । तो दोस्तों अब कोश्चन इनके अंदर से भी बन सकता है और कोश्चन यहां इन नाम के अंदर से सब्सक्राइब कि कि इन में से किस खिलाडी ने ब्रोंज मेडल जीता है इन सभी खिलाडी को नाम आजाएगा और इस एक का नम ब्रोंज से रिलेटेट होगा बाकी का नाम गौर्ड सिल्वर से हो सकता है तो जैसी एक्जाम होगी जैसे प्यसी यूपयसी है तो उस लेवल से ठीक है, पीज़ी, एंपीज़ी के बाद कोश्टेबल है यह सा है, तो थोड़ा लेवल सामान्य रहेगा, ठीक है, तो याने कि हमें अपर लेवल तक ध्यान में रखके ही हमें इस्टेडी करना है, तो चलिए, देर न करते हैं बात को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है, अब 10 मिटर राइफल में, इन्होंने भारत को गोल्ड दिलाया, ठीक है, अब उसके बाद, सुमित अंतिल, सुमित अंतिल एथिलिक्स और इन्होंने भाला पेकादा जेलिंग थो है, आपने देखा होगा, एथिलिक्स में इन्होंने गोल्ड दिलाया है, मनिश नर्वाल, इन्होंने गोल्ड दिलाया, यानि कि टोटल यह हो गए हमारे पास, पांच गोल्ड, कितने, पांच गोल्ड मेडल भारत को प्राक्ट हो गए, अब इसके बाद, अब देखिए ये कंडिशन क्यों है, देखिए इन देशों की, अब चाइना के बाद अपन जन संग्या में, बाद, कोई भी नेता भी कर देता है, और कोई भी एक बड़ा वेक्ति कर देता है, शाशन, कि भारत के पास मेडल नहीं है, भारत मेडल क्यों नहीं जीत रहा है, तो इन लोगों को वह बात समझनी चाहिए, कि भारत में भेली बात तो निजी करन हो चुका है, 80 प्रसेंट या 90% एसे निजी स्कुल है, जिनके पास ground तक नहीं ये खेलने के लिए, ठीक है, और sport teacher की तो बाद आप छोड़ी दीजी, ठीक है, और जो teacher है, वो भी काबिल नहीं है, और जो काबिल teacher है न, वो घूम रहे हैं अपनी degree कले में लटका के, ठीक है, तो ये condition है, तो केसे medal games के लिए हमारे पास मेदान नहीं है, games के लिए कोई, कोई आयोजन नहीं होता है, कोई interest नहीं सरकार को, ठीक है, तो medal मिलना भी मुश्किल है, और मुझे लगता है, शिक्षा का इस तर भी गिरता जा रहा है, और हाला खराब हो सकते हैं देश के, ठीक है, तो इसके लिए हम कुछ इनकुछ जरूर करेंगे, हमारा knowledge जो है, जरूर कहीं कहीं काम आएगा, जैसे कि मेरा knowledge है, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ आप तक पहुचाने कि इसी प्रकार, आप भी अपने knowledge को हमेशा update कीजिए, बिल्कुल negative होने की जरूरत नहीं है, एक skill develop कीजिए अपने life में, ज रिशाद कुमार, athletics silver, योगेष्प कथुनिया, athletics में silver, देवेंदर जहजरिया, athletics में silver, और है मरियपन थंगावेलू, athletics में silver, उसके बाद, प्रवेंड कुमार, athletics में silver, उसके बाद, सिहराज, अधाना, shooting में silver, उसके बाद सुहास यतिराज विडिमिंटन में सिल्वर उसके बाद सुंदर गुर्जर एथिलिक्स में ब्रोंज मेंडल यानि यह हमारे पास हो गए हैं चार और चार यह हो गए है आठ हमारे पास सिल्वर ठीक है उसके बाद ब्रोंज मेडल की बात करते हैं तो सुन्दर गुर्जर एथिलिक्स में अब अगर एक्जामीनर का दिमाग घुम गया उसका किसी से घर में बीबी से लड़े वड़े हो गए रूस समय उसने अगर पेप का नाम ज्यादा आ रहा है तो एथिलिक्स में जो मेडल है वो सबसे ज्यादा भारत को प्राप्त हो गए ठीक है सिहराज अधाना शूटिंग में ब्रोंज मेडल है ठीक है दो ब्रोंज हो गए और चार ब्रोंज यही रहे याने टोटल हो गए से इसमें शरत कुमार एथिल राइफल शूटर है ठीक है एक होता पिस्टन शूटर और यह है राइफल शूटर उसके बाद है अर्विंद सी हैं आर्चरी ब्रोंज मेडल और मनोज सरकार बिडिमिंटन में ब्रोंज मेडल यह हो चुके टोटल 19 मेडल अब दोस्तों सीखने को तो बहुत कुछ हो सकता है और पढ़ने को तो कितना भी पढ़ो कम होता है अब कैसे भी पूछ सकता है कि मनोज सरकार बिडिमिंटन में ब्रोंज मेडल जिता है इनका संबंध कोन से राज्य से हैं ठीक है यानि कि जितना पढ़ोगे उतना कम ही पढ़ेगा लेकिन इसमार्ट इस्टेडी करिए ठीक ह मैंने शोट वीडियो भी चालू किये हैं जिसमें एक छोटी सी सिर्फ कुछ सेकंड में एक पूरी बात को मैं समझा सकता हूं और वो आपको इंट्रेस्टेंग भी लगे तो ऐसे वीडियो मैंने बनाना शुरू किये हैं जरू सपोर्ट कीजेगा और शेर कीजेगा और अगले वीडियो में जाए हिंद जाए पारग अगले वीडियो में जाए हिंद जाए पारग